INDIA गठबंधन में आदरणीय नीतीश कुमार जी होंगे और हैं वो INDIA गठबंधन में, तो एक बार को वो प्रधानमंत्री बन भी सकते हैं। पूर्व में भी यही हुआ है कि कई जो रीजनल लीडर्स जिनको माना जाता था, जब संख्या आई और जब चुनाव हो गया तो सहमतियाँ भी बनी हैं। अगर वो किसी और के साथ जाते हैं तो वो प्रधानमंत्री तो नहीं बनाए जाएँगे। कम से कम INDIA गठबंधन में हम सब लोग ऐसे हैं जो किसी न किसी को मौका मिलेगा, कोई ना कोई प्रधानमंत्री बन सकता है। बीजेपी से जब आप तुलना करेंगे तो बीजेपी के पास तो चॉइस नहीं है, कोई दूसरा तो नहीं बन सकता। उनका अपना प्रधानमंत्री है, उन्हीं के नाम पर वोट मांगा जाएगा। जो दूसरे गठबंधन है मान लीजिए, उनके पास कम से कम चॉइस है, कोई भी बन सकता है, कोई भी दल का बन सकता है।
मतलब उसमें आप भी हो सकते हैं।
मैं उस रेस में नहीं हूँ, ना मैं उस दौड़ में हूँ। समाजवादी पार्टी का लक्ष्य है कि भारतीय जनता पार्टी से मुकाबला किया जाए, और इसलिए जरूरी है प्रधानमंत्री का नाम चाहे वो कांग्रेस की तरफ से आए, चाहे टीएमसी की तरफ से आए, चाहे jdu की तरफ से आए, और दलों की तरफ से आए, तो यहाँ कम से कम गुंजाइश है, कोई बन सकता है। अगर दूसरे दल में कहीं जाते हैं, अगर आप एनडीए के साथ जाते हैं तो वहाँ तो चॉइस ही नहीं है किसी के पास।
पर आपको लगता है अगर नीतीश कुमार को संयोजक बना देते या फेस बना देते प्राइम मिनिस्टर का तो ये नौबत ना आती जो आज नौबत आ रही है कि वो बीजेपी के साथ जाने की तैयारी कर रहे हैं।
अ, मैं समझता हूँ इसमें कांग्रेस को और पहल करनी चाहिए थी, और कांग्रेस अगर पहल करती तो ये बातें कभी नहीं आएँगी। तो जिम्मेदार हैं, बड़े नेता हैं, और उन्हीं ने प्रयास किया था शुरुआती दौर में, अगर आपको याद हो, उन्हीं के कहने पर हम सब लोग साथ जुटे थे। पहली मीटिंग ही बिहार में हुई थी, और उनका सम्मान सब करते हैं, कोई दल ऐसा नहीं है जो उनका सम्मान न करता हो।
नहीं, पर क्या उनको संयोजक या कुछ पद देना चाहिए था?
संयोजक मिल जाए, कोई और पद हो, कोई और पद बना लिया जाए, पद सवाल पद का नहीं है, सवाल यह है कि बीजेपी को हटाना चाहिए।
पर उनको देना चाहिए था। नहीं, पर देना चाहिए था नीतीश कुमार को कोई ना कोई पद, आपको लगता है?
क्यों नहीं पद मिलना चाहिए? और पद मिले ना मिले, लेकिन वो एक इतने बड़े नेता हैं कि वो पद से ऊपर हैं।